हेलो एवरीवन वेलकॉम अगीन टू लंग्रेदितिमन आज हमारा चैप्टर रहेगा राजिस्थान के त्योहार तो राजिस्थान का जो आर्ट एंड कल्चर है वो बिल्कुल फैक्चुल है आप लोगों को यहां पर लर्ण बहुत ज्यादा करना है ठीक है जो फैक्ट है इ उनके बारे में तो नहीं पूछते हैं लेकिन यहां पर जैसे कि त्योहारों की बात कर लें तो पूछा जाएगा कोई भी त्योहार मान लीजिए होली का त्योहार जो है वह किस महा मनाया जाता है ठीक है और कहां की लठ मार होली जो है वो प्रिसिद्ध है इस तरीके के कु विविद्दाओं से भरा देस हैं यहां पर सभी धर्मों के लोग रहते हैं. तो कोई ना कोई त्योहार तो हर महीने आता ही रहता है और लग बग पूरा साल जो है वो त्योहारों से ही भरा रहता है तो त्योहारों का मतलब ही क्या होता है? खुजिया आना. मान लिजिये होली आ रही है, दिवाली आ रही है, या कोई और त्योहार आ रहा है. और हम क्या करते हैं, कि हम अपने घर जाएंगे, ऐसा मन में विचार लेकर आते हैं, छुटियां मनाएंगे, परिवार के लोगों के साथ मिलेंगे, और थोड़े समय के लिए हमें अपने काम से फुर्सत भी मिल जाएगी, तो हम वैसे ही खुस हो जाते हैं, दूसरा हम अपने कहावत जो है वो प्रचलित है कि साथ वार न्यों त्योहार, यानि कि यहाँ पर वार साथ है, एक अपते में साथ दिन है, लेकिन यहाँ त्योहार जो है वह नों मनाए जाते हैं, तो इतने ज़्यादा त्योहार जो है यहाँ पर मनाए जाते हैं, ठीक है, तो क्यूं मनाते या त्योहार जो है या कहीं भी त्योहार क्यों बनाये जाते हैं लोग अपनी खुसी को जाहिर करने के लिए भी मनाते हैं कोई मौसम परिवर्तन हो तब भी मनाते हैं या फिर गाओं में देखें तो जो किसान है उसकी फसल जब पक जाती है और कटने के लिए तयार रहती है तो कटाई के बाद जो है वो त्योहार मनाता है तो ये उत्सव त्योहार मेले जो है सांसारिक उल्जणों में फसे लोगों को कुछ समय के लिए सांति प्रदान करते हैं तो चलिए इनको ही हम पढ़ने वाले हैं थोड़ा सा हम ये देखेंगे कि हिंदू कैलेंडर के अनुसा हमारे 12 माह आते हैं ठीक है तो वो कौन-कौन से आते हैं इनको बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से एकदम सिक्वेंस वाइज में आप लोगों को ये याद रखने हैं इन ही से संबंदित जो है वो आपको यहां पर त्योहार जो है याद रखने पड़ेंगे कि कौन सा त्य मार्ग शीष, पोस, माग और फागुन तो ये 12 मा है हिंदू कैलेंडर के अकौल्डिंग तो ये चीज़े आपको याद रखनी पड़ेंगे बहुत अच्छे से बार बार इनको बोलेंगे जिनको याद नहीं है चैत्र, बैसाग, जेट, आसाड, सावन, भादो, आश्विन कार्थिक, मार्ग, पोश, माग और फागुन ऐसे आप याद रखेंगे ठीक है तो थोड़ा जानिये कि चैत्र जो है वह है मार्च और अप्रेल का जब माहा आता है इनको तो आप अच्छे से जानते ही है तो उस वक्त हिंदू कैलेंडर के अनुसार कौन सा माहा चल रहा हो जून जुलाई में आसाड माह जुलाई अगस्त में श्रावर्ण यानि की जब क्या मनाते हैं रक्षवंदन मनाते हैं अगस्त सितंबर भादो सितंबर अक्टूबर में आश्विन या आसोज भी कहते हैं अक्टूबर नवंबर जब क्या मनाते हैं हम दीपावली मनाते हैं तो कुछ त्योहार तो हम इनसे भी ध्यान में रख सकते हैं कि अक्टूबर नवंबर में दीपावली आती है तो उस वक्त कौन सा महा चलता हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग कार्तिक महा ठीक है तो ऐसे भी याद रख सकते हैं नवंबर दिसंबर में मार्ग, दिसंबर जनवरी में पोस, जनवरी फरवरी में मार्ग और फागुन में फरवरी मार्च जब हम मनाते हैं फागुन के महा में हो ली तो एक तो यहाँ पर ये ध्यान रखने हैं दूसरा जो है क्या ध्यान रखना है कृष्ण पक्ष और सुकल जो की बार-बार आएगी तो कृष्ण पक्ष होता है घटते चांद का पकवाड़ा तो पूरा चांद होता है और धीरे धीरे जो है घटते क्रम में चलता है तो पंदरवे दिन क्या हो जाती है अमावस हो जाती है ठीक है अंधेरा चा जाता है चांद जो है वह है छिप जाता तो क्या कहते हैं अमावस आ गई तो जब चांद जो है घटते चांद का पक्वाड़ा होता है तो उसे कहते हैं क्रिश्न पक्ष और बढ़ते चांद का पक्वाड़ा उस वक्त होता है सुक्ल पक्ष और इसी दोरान जो है धीरे धीरे चांद जो है वो बढ़ता चला जाता है और पंद्रवे दिन क्या आ जाती है? पूर्णिमा आ जाती है. ठीक है? तो चलिए सबसे पहले त्योहार जो हैं, राजीस्थान के त्योहार हम देह रहे हैं, जिसमें राजीस्थान में एक कहावत है कि तीज त्योहारा बावरी ले डूबी गनगोर, यानि कि त्योहारों के चक्र की सुरुवात शावण महा में जो तीज होती है छोटी तीज तो उससे मानी जाती है और अंत जो है गनगोर से माना जाता है तो राजिस्थान के संबंद में एक तो ये याद रखें कि त्योहारों के चक्र की सुरुवात होती है छोटी तीज से जो शावण महा में आती और अंत होता है गंगोर से, ठीक है, तो चलिए पढ़ेंगे सबसे पहले छोटी तीज, छोटी तीज जिसे श्रामरी तीज भी कहते हैं, सावन में ही आती है, सुकलपक्ष की तृतिय को हम छोटी तीज मनाते हैं, तो तीज के साथ त्योहार का आगमन हो जाता है और गंगोर क के साथ हो जाती है समाप्ती. ठीक है? तो ये दोनों बाते तो आप धियान में रखेंगे. इंटीज के साथ ते हहारों का आगमन और गंगोर के साथ समाप्ती. तो यहां सारी चिजे याद भी हो गई होगी. जैपुर में तीज माता की सवारी निकाली जाती है ठीक है जैपुर में तीज माता की सवारी निकाली जाती है एक्जाम में कई बार ये कुश्यन जो है वह है पूछा भी गया है तो देखिए महलाओं का तो सबसे प्रिय त्योहार है छोटी तीज और ये भी कहते हैं कि जब किसी का विवा हो जाता है तो उस जो विवाहित इस्त्री होती है उसे ससुराल में ना रहकर उसे पीहर भेज दिया जाता है क्योंकि कहा जाता है कि पहली तीज पर सास और बहू एक साथ नहीं रहेंगी तो इसलिए ससुराल पक्ष से बहू को उसके पीहर भेज दिया जाता है इस दिन हातों पाओं में महंदी लगाई जाती है, स्रेंगार किया जाता है और गीत वगएरा ये भी गाय जाते हैं, पेडों पर जूला डालकर जूला भी जाता है, तो जो लड़कियां हैं वो तो इस त्योहार से बहुत अच्छे से परिचित्व हैं, और जो गुलाबी इस दिन बहन जो है वो भाई को राखी बानती हैं, और भाई जो है बहन को क्या देते हैं, बदले में उपहार देते हैं, नेक्स्ट देखिये, सावन में ही मनाया जाने वाला त्योहार है नाग पंचमी तो नाग पंचमी नाम से ही पता लग रहा है नागों की होगी पूजा और शावन की जो पंचमी है कौन सी कृष्ण पंचमी तो इस दिन मनाते हैं नाग पंचमी नागों की पूजा की जाती है और शावन क्रिश्न पंचमी को नाग पंचमी का त्योहार मनाया जाता है, ठीक है, खीर वगएरा बनाई जाती है और नाग बनाकर जो है, उनकी पूजा जो है इस दिन की जाती है, तो हमें तो एक्जाम के अकॉर्डिंग ही इन चीजों को याद रखना है, कि त्योहार जो है, यह कौन स तिथी को मनाया जाता है और इस दिन किसकी पूजा की जाती है अगला देखिए बड़ी तीज या जिसे बूरी तीज भी कहते हैं जिसे सातुरी तीज भी कहते हैं और जिसे कजली तीज भी कहते हैं तो एक तो ये चारों नाम याद रखें बड़ी तीज, बूरी तीज, माहा में मनाया जाता है वह होती है छोटी तीज और यह कौन सी है बड़ी तीज और यह भाद्रपद कृष्ण त्रत्यों को मनाई जाती है कजली तीज बूंदी की प्रसिद्ध है कहां की प्रसिद्ध है बूंदी की प्रसिद्ध है वहीं पर जो गुलाबी नगर जैपुर मे चोटी तीज का त्योहार प्रसिद्ध है ठीक है और ये एक्जाम में कई बार एक्जाम में पूछा गया है कि कजली तीज जो है कहां की प्रसिद्ध है तो बच्चे क्या सोचते हैं तीज ही तो है यह है तो कहां की प्रसिद्ध होगी जैपुर की प्रसिद्ध होगी तो ऐसा करके वो कर देते हैं गलत तो कजली तीज तो बूनी की प्रसिद्ध है और वहीं पर जो शावन की तीज है वह है जैपूर की प्रसिद्ध है ठीक है इस चीज को ध्यान में रखेंगे नेक्स्ट त्योहार है हलचट जो की भादरपद कृष्ण सस्टी को मनाया जाता है और इस दिन श्री कृष्ण के जो बड़े भाई हैं बल राम जी इनका जन्म हुआ था तो इस दिन क्या मनाते हैं हलचट का त्योहार कब मनाया जाता है भादरपद कृष्ण सस्टी को तो ब भादरपद कृष्ण सस्टी को हुआ किसका जन्म बलराम जी का उसके बाद भादरपद कृष्ण अस्टमी को किसका जन्म हुआ कृष्ण जी का जन्म ठीक है जांबो जी का जन्म भी इसी दिन हुआ था भादों की कृष्ण अस्टमी को जांबो जी का जन्म हुआ था कृष् अरीके से मनाया जाता है, आप लोग भी मनाते हैं हर सारे, तो यहां पर भी एक छोटी सी कहानी है, जो आप जानते भी हो, कि जो कंज था, उसने बहुत सारे अत्याचार किये थे, और उनकी अत्याचारों को सहा था उनकी बहन देवगी ने, तो देवगी की आठवी संतान के में भगवान श्री कृष्ण जो है, वो जन्म लेते हैं, किस दिन लेते हैं ये कृष्ण पक्ष की अस्टमी को, ठीक है, ध्यान में रखियेगा, तो जो भगवान जो है, प्रत्वी को कंज की आतंक से मुक्त कराने के लिए यहां पर अवतार लेते हैं, और इसी वज़े से हर साल हम लोग मनाते हैं, कृष्ण जन्मास्टमी, गोगा नवमी, तो यह भी भादों में ही मनाई जाती है, गोगा नवमी, भादरपद कृष्ण नवमी को, और गोगा जी का मेला गोगा मेडी में लगता है, ये भी याद रखें, और आप लोगों ने गोगा जी के बारे में पहले बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ा हुआ है नेक्ट देखिए बच बारस भादर बद कृष्ण द्वादसी को बच्छडे की पूजा की जाती है तो इस दिन जो है गाए की बच्छडे की जो है वह पूजा की जाती है ठीक है और इस दिन जो घर की महलाएं जो ह गाय माता जो होती है और चारा, रोकॉरी खेला है, तो उस घर में मा लख्शमी की करफा तो बनी ही रहती है, उसके साथ में Kil eye में कभी भी कोई कान अनी होती है. यदि तो उसकी बराबरी जो है कोई देवी देवता कोई तीर्त जो है वह भी नहीं कर सकता ठीक है गाय माता के दर्सन करने से जो पुन्य मिलता है तो बड़े-बड़े यग है दान है या ऐसे कर्म जो है उनसे भी नहीं प्राप्त हो सकता जो कि गाय माता की पूजा करने से अर्चना करने से प्राप्त हो जाता है, तो आप भी जानते हो कि जो स्री कृष्ण भगवान थे, उनकी माता जो यसूदा थी, वह भी भादरपद कृष्ण द्वादसी को बच्छडे, गाये, इनकी पूजा अर्चना विसेश तोर पर किया करती थी, और जो भगवान थे, व हम तो क्या है, इनसान है, तो यदि आप लोग गायों की रक्षा करते हैं, इसमें विस्वास रखते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, करना भी चाहिए, कुछ काम तो इनसान को स्वेम भी करने ही चाहिए, तो उसको ये नहीं सोचना चाहिए, कि त्योहार है, इस वज़े स से हम करें डेली ये काम जो है करना चाहिए बहुत अच्छी बात होती है जो लोग सुबह गाय को रोटी जो है वो खिलाते हैं नेक्स्ट देखिए हर ताली का तीज यह जो त्योहार है भाद्रपद सुक्ल त्रतिया को मनाया जाता है और इस दिन शिव पार्वती की पूजा क की जाती है तो यह जो त्योहार है यह मानिए कि यह तोहार जो है करवा चौत का त्योहार से भी कठिन माना जाता है क्योंकि करवा चौत में तो चांद देखने के वाद ब्रत जो है वो तोड़ दिया जाता है लेकिन इस त्योहार में पूरे दिन निर्जल ब्रत किया जाता और अगले दिन पूजा करते हैं और उसके बाद ही इस व्रत को खोला जाता है तो ये व्रत जो है करने वाली जो औरते होती हैं वो ऐसा मानते हैं कि जो पार्वती जी हैं उनके समान जो है उनको सभी सुक जो है वो मिल जाते हैं ऐसा माना जाता है तो सबसे पहले जो है इस व व्रत करने वाली जो ओडते होती हैं, वो सुबए जल्दी जग जाती हैं, नहां दो कर जो स्रेंगार वगरा कड़ लेती हैं और फिर पुजा अरचना करती हैं, और पूरे दिन जो है भजन गीत जो है गायी जाते हैं, रात में जागरन किया जाता है और उसके बाद जो है शि अध्यम होता है याद रखने का लेकिन हमें याद क्या रखना है कि हर तालिकाती जो है वो भाद्रपद सुक्ल तृत्तिया को मनाई जाती है और भगवान शिव और माता पार्वती की पूझा इसमें की जाती है नेक्स्ट त्योहार है गनेश चतूर्थी भाद्रपद सुक्ल चतूर्थी को मनाई जाती है गनेश चतूर्थी इस दिन रड थंबोर में गनेश जी का मेला लगता है तो गनेश चतूर्थी कम मनाई जाती है भाद्रपद सुक्ल चतूर्थी को ठीक है याद रखेंगे नेक्स्ट देखिए रिसी पंचमी तो एक तो पंचमी तिथी को मनाई जाएगी भाद्र पद सुक्ल पंचमी को मनाई जाती है रिसी पंचमी इस दिन जाने अंजाने में हुए पापों को धोने हेतु व्रत होता है और इस दिन माहिश्वरी समाज में रक्षावंदन मनाया जाता है तो ध्यान में रखे रिशी पंचमी का त्योहार जो है भाद्र पद सुक्ल पंचमी को मनाया जाता है और माहिस्वरी समाज में इस दिन रक्षावंधन मनाया जाता है नेक्स्ट देखिए राधा अस्टमी तो कृष्ण जी के जनम के बाद जो है किनका जन्म होता है राधा जी का तो राधा अस्टमी जो है भादर पद सुक्ल अस्टमी को मनाई जाती है इस दिन सलेमा बाद अजमेर में मेला भरता है तो और इसी दिन राधा जी का जन्म हुआ था तो खिष्ण जी के बारे में तो ध्यान रखिए कि घट्टे चांद के पखवाड़ा यानि कृष्ण पक्ष के समय जो है जन्म हुआ था खिष्ण जी का ठीक है भादों की कृष्ण अस्ट्मी को और सुख्ल पक्ष में होता है राधा जी का जन्म भाद्र पद शुक्ल अ अंतर है और इसको याद भी रख पाएंगे कृष्ण जी जो है वो साम्वले थे तो याद रख पाएंगे कृष्ण अश्रमी को नेक्स्ट दिखिए तेजा दस्मी, भाद्र पद सुकल दस्मी को तेजा दस्मी का त्योहार मनाया जाता है और इस दिन खेजरली ब्रक्षमेला लगता है, जो कहां लगता है खेजरली गाओं में और ये कहां है जोधपुर में याद रखेंगे खेजडली ब्रक्षमेला जो है कहां पर लगता है खेजडली गाउं में जोधपूर में और इस दिन विस्व कर्मा जैनती भी मनाई जाती है तेजा दस्मी के दिन में इस दिन ओजारों की पूजा की जाती है ओजार यानी किसी के पास जो है वो बंदूक होती है बंदूक की पूजा करते हैं तलवार होती है तो तलवार की पूजा भी की जाती है ठीक है नेक्स्ट देखिए देव जुलनी या जिसे जल जुलनी एकादसी भी कहा जाता है यह भादर पद सुकल एकादसी को मनाई जाती और भगवान विश्णु को बेवाड में बैठा कर जलासे में इसनान करवाया जाता है। बेवाड क्या है? लकडी की मंदिर नुमा आकरती होती है। कैसे किया? भगवान विश्णु को बेवाड में बैठा कर जलासे में इसनान कराया जाता है। ठीक है? इस दिन पुरुष जो है वो क्या करते हैं व्रत रखते हैं याद रखेंगे कि देव जुलनी के दिन जो है पूछा जा सकता है व्रत कौन करती है तो महलाएं नहीं बलकि पुरुष जो है इस दिन व्रत करते हैं नेक्स्ट देखिए अनन्त चतुर्दसी यह भादरपद चतुर्दसी को मनाई जाती है और इस दिन गनेज जी की प्रतिमा का विसर्जन होता है याद रखें अनन्त चतुर्दसी को गनेज जी की जो प्रतिमा होती है उसका विसर्जन किया जाता है भादरपद चतुर्दसी क वो यह त्योहार मनाया जाता है, अनंत 14 कम बनाई जाती है, भादरपद चतुरदसी को, अगला देखिए, भादों में आने वाला त्योहार है श्राद, पूर्णिमा से आश्विन की अमावस्या तक श्राद बनाते हैं, इसी समय कन्याएं जो है वो सांशियां बनाती हैं, जो जिस व्यक्ति का जन्म हुआ है, तो उसकी मरत्यू तो निश्चित ही है, या जिसकी मरत्यू हुई है, तो जन्म तो उसका निश्चित ही है, तो ऐसे कुछ ही मतलब लोग होते हैं, जो की मोक्षप्राप्त क्यों जाते हैं, तो पित्र पक्ष में तीन पीडियों तक के, जो तरपन रिशी तरपन और दिव्य मनुश्य तरपन तो इसके बाद में लास्ट में पित्र तरपन किया जाता है तो जिस तिथी को माता-पिता का देहान तो हो जाता है तो उसी तिथी को पित्र पक्ष में उनका क्या किया जाता है शिराद किया जाता है तो कई बार आप सुनत हैं कि उस व्यकति के तो पित्रदोस लगा हुआ है तितरदोस के अने कारण होते हैं जैसे का जो क्रिया करम है वो ठंग से नहीं करते हैं तो क्या लग जाता है पित्रजोस लग जाता है जिससे की ऊस परिवार में जो अशान्ती या फिर बिमारिया संकट या फिर पैसों का अभाव रहना सुक्सोविदाय ना होना ऐसे जो चीजे हैं यहाँ पर आ जाती हैं उस परिवार में तो इसलिए कहते हैं कि जो मृत्यू हो जाती है भुजर्गों की ही तो उनका श्राद जो है वह करना चाहिए शास्त्र की अनुसार आत्म शान्ती के लिए किसी पवित्र तीर्तिस्तान पर श्राद करवाया जाना चाहिए तो आप लोगों ने अपने घर परिवारों में यह चीज जो है देखी भी होगी तो यह परंपरा पहले से चली आ रही है तो इसको सही माना जाता है कई जो हैं कह देते हैं कि यह तो बेकार की बाते होती है ऐसा नहीं होता है हर चीज का जो हैвो महत्व होता है जो चीज बुरी है तो कुछ चीज सही भी है तो श्राद जो है एक्जाम के अकॉर्डिंग याद रखेंगे किश्राद भादरपद पूर्णिमा से आश्विन की अमावश्या तक बनाया जाता है ठीक है तो आज हमने दो महा के बारे में जाना एक तो सावन महा में आने वाले त्योहार और दूसरे भादों में आने वाले त्योहार तो सावन में आने वाले त्योहार जो है वो कौन-कौन से थे, एक बार मैं आपको बता देती हूँ, एक तो छोटी तीज था, उसके बाद रक्षावंदन के त्योहार आया, नाग पंचमी, ठीक है, तीन त्योहारों के बारे में जाना, फिर हमने भादों में देखा कि बड़ लास्ट हमने शुराद के बारे में बढ़ा कि भादरपद पूर्णिमा से आश्विन की अमावस्या तक शुराद मनाया जाता है, ठीक है, तो चलिए, नेक्स्ट वीडियो में हम आश्विन महा में आने वाले त्योहारों के बारे में पढ़ेंगे, तो इस तरीके से अच्छे से याद कर लेनी हैं, तो याद रखिए राजिस्थान का जो आर्ट एंड कल्चर है, तो इसमें जो फैक्ट हैं, वो आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं, तो मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, थेंक यू! झाल झाल झाल